नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है EVOLUTION OF LEAF. Leaf जो पत्ते हैं, लीव्स और सिंगुलर लीफ, उनकी EVOLUTION कैसे हुई और किस सब डिवीजन में इनकी EVOLUTION हुई। आपके बुक में देखें, ये टॉपिक जैसे ख़त्म होता है तो उसके बाद फौरी तौर पे लीफ की EVOLUTION आ जाती है। EVOLUTION हम कहेंगे कि सक्सेसफुली और ग्रेजुअली जो चेंजेस हुई हैं। देखिए, EVOLUTION प्लांट में लेस जो है लेस एडवांस से हाई एडवांस की तरफ जाना, इसको भी EVOLUTION कहेंगे। अपने आप को लेस एडॉप्ट से हायर एडाप्टेशन की तरफ जाना, इसको भी EVOLUTION कहेंगे। मीन्स कि अपने आप को इन्वायरमेंट के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर अपने आप को स्टेबल करना, इसको भी EVOLUTION कहेंगे। और अपने आप को EVOLUTION करने के लिए लेस जो एडवांस से हाई एडवांस की तरफ आने के लिए बहुत सारा टाइम चाहिए, टाइम पीरियड चाहिए, ठीक है। तो EVOLUTION की अगर हम लीफ की EVOLUTION की बात करेंगे तो जो लीव्स हैं उनकी EVOLUTION लाइकोप्सिडा में हुई है, ठीक है। और लाइकोप्सिडा जो जो लाइकोप्सिडा सब डिवीजन है उनके प्लांट्स जो है वो मिडिल डेवोनियंस में ज़ाहिर हुए थे। फिर मिडिल डेवोनियन से जो है वो कार्बेनोफेरस की तरफ गए, कार्बेनोफेरस में फिर लार्ज ट्री बन गए, उस पर भी हम जिक्र करते हैं, मगर पहले हम जो है EVOLUTION OF LEAF की बात करेंगे, ठीक है। अगर हम पत्ते की बात करें एक लीफ की में वेन होती है, इसको कहते हैं मिड रिब, ठीक है। और ये जो किनारा है इसको कहते हैं लीफ मार्जिन, या इसको कहते हैं क्या, लेमिला। और ये जो ऊपर वाली ये चोटी है इसको कहते हैं अपेक्स। और इनमें क्या मौजूद होते हैं, वेन्स मौजूद होती हैं, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम। और जहाँ पे पत्ता अटैच होता है स्टेम में या ब्रांचेस में भी पत्ते मौजूद होते हैं। इन टर्म को हम फैमिली में पढ़ेंगे कि अगर पत्ते मौजूद ब्रांच में होंगे तो उनको क्या कहेंगे, अगर मेन स्टेम में पत्ते मौजूद होंगे तो उनको हम क्या कहेंगे। ये जो स्टॉक है, स्टॉक ऑफ लीफ, इसको कहते हैं पिटियोल, ठीक है। ये हो गया पत्ता। <clears throat> जो लीफ है ये फ्लैट होता है और ये फोटोसिंथेटिक ऑर्गेन है ग्रीन प्लांट्स का। ये फ्लैट होता है और क्या है, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेन है प्लांट का, कि इसमें फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है और प्लांट अपना खाना बनाता है और खाना फिर जो है सक्रोज की शक्ल में लोडिंग और अनलोडिंग होती है, फ्लोएम लेके जाता है जहाँ पे ज़रूरत होती है। तो पत्ता जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। अगर पत्ते मौजूद नहीं होंगे तो प्लांट में स्टेम में भी फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है, मगर पत्ते की बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इसमें फोटोसिंथेटिक का प्रो, प्रोसीजर होता है। ये फोटोसिंथेटिक ऑर्गन है। अब इस पत्ते को हम देखेंगे कि इसकी EVOLUTION कैसे हुई है। अभी जो आपको पत्ते नज़र आ रहे हैं, पत्ते आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे, क्योंकि ये पत्तों के बारे में हम बात कर रहे हैं तो पत्तों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये पता देने के लिए हम थोड़ा सा पत्ते का जिक्र करेंगे। तो मेन स्टेम में अगर आप देखेंगे, जहाँ से ये पत्ता अराइज होता है, जहाँ से ये पत्ता निकलता है, तो इसको कहते हैं हम क्या, इसको कहेंगे हम नोड। ठीक है, ये पहले भी हमारा बहुत इस पे बहस हुआ था, इसको नीचे कर लेते हैं। और दो नोड्स के बीच में ये जो मुफासला है, या ये दो पत्तों के बीच में जो मुफासला है, इसको कहेंगे इंटरनोड। ये आगे सारे टर्म आएंगे फैमिलीज में। ठीक है, एक तो पत्ते के मुतल्लिक ये हो गई। दूसरा, अगर एक नोड पे दो पत्ते हों, अगर एक नोड पे दो पत्ते हों, तो ये जो फाइलाटेक्सिस है, ये जो अरेंजमेंट है पत्ते की, ये कहलाएगी क्या, अपोजिट। ये पत्ते की पोजीशन हो जाएगी क्या, अपोजिट। अगर अगर एक नोड पे मोर देन टू लीव्स हैं तो इस पोजीशन को हम कहेंगे वर्ल्ड। सही है, ये तो हो गई पत्तों के बारे में डिस्कस। अब हम देखते हैं कि पत्तों की EVOLUTION जो लाइकोप्सिडा में हुई है वो किस तरीके से पत्तों की जो है EVOLUTION हुई है। पहले हम पत्तों के टाइप्स देख लेते हैं। ये जो लीव्स हैं इनके दो टाइप्स हैं, एक को कहते हैं माइक्रो माइक्रोफिलस और दूसरे को कहते हैं क्या, मेगाफिलस। माइक्रोफिलस और मेगाफिलस। माइक्रो वैसे कहते हैं स्मॉल को, मेगा कहते हैं लार्ज साइज को। मगर यहाँ पे जो माइक्रोफिलस है, माइक्रोफिलस वो पत्ते हैं, इनको कहते हैं वन वेंड लीफ। ये क्या है, वन वेंड लीफ है, लीव्स कह लें। इन पत्तों में एक ही लीफ, एक ही सॉरी एक ही वेन नजर आई थी, जिनमें एक वेन होगी उनको क्या कहेंगे, माइक्रोफिलस कहेंगे। और मेगाफिलस मेगाफिलस का मतलब है कि जिसमें बहुत सारी वेन्स मौजूद हों, ठीक है। वेनेशन पैरेलल भी होती है, वेनेशन वेनेशन जो है आ, एक मिड रिब वाली भी होती है, मल्टी मिड रिब होती है, ठीक है, और पैरेलल वेनेशन भी होती है। इसमें जब फैमिलीज में हम आएंगे तब बात करेंगे। आप समझ लें कि megaphyllous means many veined leaf, many veined leaves, ठीक है। तो माइक्रोफिलस और मेगाफिलस इन दोनों की EVOLUTION देखेंगे। पहले हम देख लेते हैं इसको माइक्रोफिलस को, उसके बाद हम देखेंगे मेगाफिलस को। अब ये जो माइक्रोफिलस मीन्स के एक वेन वाला पत्ता, अगर इसकी हम EVOLUTION की बात करेंगे तो इसकी दो हाइपोथेसिस दी गई है कि ऐसे हुआ होगा कि ये ये जो पत्ते हैं एक वेन वाले, ये इस तरीके से इनकी इनमें EVOLUTION हुई होगी। तो इनकी जो है हाइपोथेसिस दी गई है दो किस्म की। एक में कहा गया है कि इनेशन हुई है, मैं बताता हूं कि इनेशन क्या है। एक में कहा गया कि पत्तों में इनेशन हुई है और दूसरे में कहा गया कि रिडक्शन हुई है स्टेम की और तभी इनमें पत्ते बने हैं। अब देखें कि ये जो इनेशन है, इनेशन को हम आउट ग्रोथ भी कह सकते हैं। नज़र अच्छे भी होते, out growth of leaves from stem, ठीक है। अब देखें कि जो इनेशन कैसे हुई है, जो स्टेम है आपको पता है कि जो सिलोप्सिडा के स्टेम क्या थे, लीफलेस स्टेम थे। ये आपको जो जो स्टेम नजर आ रहा है ये क्या है, लीफलेस स्टेम है, इसमें कोई भी पता नहीं हुआ है। अब इसमें EVOLUTION कैसे हुई है कि यहाँ से जो स्टेम है यहाँ से आउट ग्रोथ हुई है, थॉर्न लाइक, कांटे की तरह आउट ग्रोथ हुई है। कैसे? थॉर्न लाइक आउट ग्रोथ हुई है। नेक्स्ट स्टेम को आप देखेंगे कि थोड़ी सी यहाँ से आउट ग्रोथ होना शुरू हो गई और जाके वन वेंड लीफ आखिर बन गया। इस तरीके से वन वेंड लीफ बना है कि जो स्टेम है उसमें से इनेशन हुई है, उसमें से आउट ग्रोथ हुई है। एक तो हाइपोथेसिस ये हो गई, ठीक है। दूसरी हाइपोथेसिस क्या हुई है कि जो स्टेम है, जो लीफलेस स्टेम है उनमें रिडक्शन हुई। लीफलेस स्टेम में रिडक्शन मीन्स कि वो साइज में कम हुए, रिड्यूस हुए, सप्रेस हुए, ऊपर से कोई प्रेशर आया, सप्रेस हुए और इनमें जो है वन वेंड लीफ बन गए।
तो इस तरीके से EVOLUTION हुई है लीव्स की। वन वेंड लीफ की बात हो गई जिसको हम माइक्रोफिलस कह रहे हैं। अब हम बात करेंगे मेगाफिलस की कि मेगाफिलस किस तरीके से जो है इनमें EVOLUTION हुई है। आप इनको देख सकते हैं लाइकोपोडियम में और इक्विस्टम में इनको आप देख सकते हैं, इनकी जो EVOLUTION आपको नज़र आएगी। लाइकोपोडियम में आपको लीव्स नज़र आएंगे, इक्विस्टम में भी आपको लीव्स जो है नज़र आएंगे। कि जो मैनी वेंड लीफ है, मैनी वेंड लीफ, इनकी EVOLUTION कैसे हुई है? टू स्टेप में इनकी EVOLUTION हुई है। इनकी EVOLUTION कितने स्टेप में? टू स्टेप में इनकी EVOLUTION हुई है। पहले प्लांट में प्लेनेशन हुई। प्लेनेशन किसकी? ब्रांचेस की। ब्रांच ब्रांचेस सारे के सारे एक प्लेन में आ गए। फर्स्ट जो क्या है, प्लांट ब्रांचेस प्लेनेशन। प्लेनेशन कैसे हुई कि जो अपना ब्रांचेस थे वो एक प्लेन में आते गए, एक प्लेन में जो ब्रांचेस है वो आ गए। फर्स्ट स्टेप में ये हुआ, ठीक है। और जो सेकंड ये हो गया फर्स्ट स्टेप। और जो सेकंड स्टेप था, सेकंड स्टेप में क्या हुआ कि ये जो गैप है या ये जो स्पेस है, space between two two branches, इस स्पेस में फिलिंग हुई, ठीक है। इस स्पेस में वेस्कुलर टिश्यूज की फिलिंग हुई, ठीक है। तो जब इसमें फिलिंग हुई तो ये फिल होते गए, इसमें जाइलम और फ्लोइम आ गए, ठीक है, और टिश्यू आए तो ये फिलिंग हो गई। तो अब इसकी शक्ल कुछ इस तरीके से हो गई और ये ब्रांचेस बन गए और इनमें फिलिंग हो गई, ठीक है। अब इसकी शक्ल ऐसे लगने लगी जैसे बतख, देखिए बतख, डक देखिए बचल, बतख, बतख का जैसे पाँव होता है ना, डक फुट वेब, उसकी शक्ल की तरह पहले मैनी लीव्स बन गए, ठीक है, डक वेब, ठीक है, जो बतख के पाँव हैं उसकी तरह इनकी शक्ल बन गई। और इस तरीके से जो है मेगाफिलस लीव की जो है EVOLUTION हो गई। आज के लिए इतना काफ़ी है, या लाइकोप्सीडा को भी क्लियर करें।